क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, देखिए इसमें क्या दिया, A can dig one by A part in twenty hours. देखिए ए क्या कर सकता है, ट्वेंटी आवर्स में वन बाय ए पार्ट को डिग कर सकता है। डिग करने का मतलब खोद सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है, उसके बाद बोल रहा है कि A and B together dig complete part in sixty hours. A और बी मिलकर कंप्लीट क्या कर सकते हैं, साठ घंटे में खोद सकते हैं। अगर कंप्लीट साठ घंटे में खोद सकते हैं तो अपन अगर बीस घंटे की बात करें तो कितना खोदेंगे। देखिए कंप्लीट खोद सकते हैं कितने दिन में, कितनी देर में, साठ घंटे में, साठ आवर्स में कंप्लीट मतलब वन यूनिट वर्क कर सकते हैं। तो अगर अपन बीस घंटे की बात करें डिवाइड बाय थ्री करना पड़ेगा, तो कितना पार्ट कर सकते हैं वो काम का, वन बाय थ्री पार्ट्स कर सकते हैं। मतलब ट्वेंटी आवर्स में ये क्या कर सकते हैं, दोनों मिलकर वन बाय थ्री पार्ट्स कर सकते हैं। अपन से क्या पूछा, we can dig alone twenty hours, B अकेला बीस घंटे में क्या कर सकता है। तो बहुत ही सिंपल है ये तो। देखिए ये ए प्लस बी का पता है अपन को, दोनों बीस घंटे में मिलकर कितना काम करते हैं, वन बाय थ्री। ए का अकेले का पता है ये वन बाय ए काम करता है, तो अगर दोनों के में से ए का वर्क अपन माइनस कर दें, दोनों का वर्क वन बाय थ्री, इसमें से अगर अपन ए का वर्क माइनस कर दें तो ये क्या बी का वर्क नहीं आ जाएगा, ये आ जाएगा बी का वर्क, ठीक है। बीस का ट्वेंटी आवर का वर्क, ट्वेंटी आवर का वर्क आ गया बी का। यही अपन से क्वेश्चन में पूछा था, तो कर लेते हैं। ये क्या हो जाएगा, A minus three upon three A, A minus three upon three A कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, A minus three upon three A D option में दिख रहा है, डी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।